सबसे पहले गणेश जी को नमन। Bindu food factory में आप सभी का स्वागत है। आजकल बैंगन बहुत ही अच्छे आ रहे हैं। आज हम बनाएँगे Bharta wale बेगन की सब्ज़ी, यानी कि आलू और Bharta wale बेगन की सब्ज़ी। बैंगन का भरता तो बहुत बार खाया होगा, आज इसकी सब्ज़ी बनाते हैं। सब्ज़ी बनाने के लिए हमने ये चार पांच हरी मिर्च, अदरक और दो टमाटर और बैंगन ले लिए हैं। ये 500 ग्राम आलू को छील कर बड़े-बड़े पीसेस में काट लिया है और पानी में डिप कर लिया है ताकि आलू काले नहीं पड़े। कुकर में मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है। इसे हम पकाएँगे ताकि इसका कच्चापन जो है वो सब्जी में ना आए। तेल हमारा पक रहा है। इस बीच हम ये कटिंग कर ली है, टमाटर, हरी मिर्च, ऑयल हमारा पक चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे जीरा और अब हम डालेंगे कटे हुए अदरक और हरी मिर्च। एक मिनट पकाएँगे और अब इसमें डाल देंगे हम टमाटर के पीसेस और उसे हम रोस्ट होने देते हैं। और इस बीच हम काटेंगे बैंगन। बैंगन का हम सबसे ऊपर वाला हिस्सा उतार देंगे और इसे छीलेंगे, बड़े-बड़े पीसेस में काट देंगे। दूसरे बैंगन को हम पील नहीं करेंगे, ऐसे ही काट देंगे। आप सोच रहे होंगे ये एक बैंगन छिलके उतार दिए हैं और दूसरे ऐसे ही। इससे क्या है कि सब्जी का रंग अच्छा हो जाएगा और बैंगन कटकर तैयार हैं। तड़का भी अच्छे से भुन गया है। अब हम ऐड करेंगे कटे हुए बैंगन। बैंगन को हमने पहले ही धो लिया था, इसको हम पानी में डिप नहीं करेंगे, नहीं तो सब्जी का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अब जाएँगे कटे हुए आलू और हम ऐड करेंगे स्पाइसी वन टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर मिक्स करेंगे और कुकर को करेंगे बंद। दो सीटी आने देंगे।
और थोड़ी स्टीम में पकने देंगे। सब्जी देखते हैं क्या हाल है। सब्जी हमारी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हुई है। अब हम क्या करेंगे, जो बैंगन है ना इसमें, उसे हम मैश करेंगे। आलू को हम वैसे ही रहने देंगे और जो बैंगन है उनको हम मैश कर देंगे। ये हमारी सब्जी तैयार है भरते वाले आलू। अगर आपको ये सब्जी अच्छी लगे तो एक लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों में। सब्जी हमारी परोसने के लिए तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे फ्लेवर के लिए हरा धनिया, जिससे कि खुशबू के साथ साथ देखने में भी अच्छा लगता है। ये भरते वाले आलू रोटी, चपाती, परांठा, पूड़ी किसी के भी साथ खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। और ये हमने डाल दिया है हरा धनिया फ्लेवर के लिए। अब इसे हम डालेंगे एक बाउल में। ये सब्जी हमारी सर्व करने के लिए तैयार है। अब इसे हम एक बाउल में डाल देंगे और इसके ऊपर एक बार फिर से धनिया सजाएंगे और इसमें जाएगा शुद्ध घी। शुद्ध घी डालने से सब्जी का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। एक मारवाड़ियों की कहावत है, घी सुधारे बैंगना। बैंगन जो है थोड़ा घी से ही टेस्ट बढ़िया बनता है। आप भी ये सब्जी बनाइए, खाइए और खिलाइए। अच्छी लगे तो लाइक करना। आप सभी को मेरा Ram Ram. Thank you so much, take care.